hello friends, मैं हूं निरुपमा और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे lauki ki kheer, जो बहुत ही हेल्दी होती है और व्रत में भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं। इसे बनाने में सिर्फ पंद्रह मिनट लगेंगे और इसे हम बनाएंगे आज बिल्कुल नए तरीके से। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। lauki ki kheer बनाने के लिए सबसे पहले हम लौकी लेंगे। तो ध्यान रखें, जो हम लौकी लेंगे वो बिल्कुल पतली और ताज़ी लेंगे। जो मोटी वाली लौकी आती है वो बिल्कुल सूखी रहती है और बीज भी होते हैं उसमें और उसका टेस्ट भी बिल्कुल अच्छा नहीं आता है। तो लौकी को अच्छे से साफ़ कर लें, धो लें और फिर इसको छील लेंगे। इसका छिलका उतार लेंगे पूरा और फिर इसे हम बीच में से काटेंगे। तो ये देखिए, जो लौकी ली है मैंने, इसमें बिल्कुल भी बीज नहीं है। अगर आपके लौकी में बीज हो तो आप बीज का पार्ट निकाल सकते हैं। मैं नहीं निकाल रही हूँ, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे ही इसे मैं कद्दूकस कर लूँगी। ये देखिए, तो सारी लौकी को हम ग्रेट कर लेंगे। लौकी में जो पानी होता है उसे हमें नहीं निकालना है, बिल्कुल ऐसे ही लौकी रखनी है। ये देखिए, इसका पानी निकाल देंगे तो उसका टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो अब lauki ki kheer बनाने के प्रोसेस पर चलते हैं। एक पैन या कढ़ाई लेंगे, उसमें दो चम्मच घी डाल देंगे। घी अच्छे से गर्म कर लेंगे और फिर इसमें हम लौकी डाल देंगे ग्रेट की हुई। लौकी डालने के बाद इसे स्पून से चलाते जाएंगे और इसे दो मिनट तक के लिए भून लेंगे। लौकी को आप ज़रूर भूनें, इसे भूनने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसे सिर्फ दो मिनट ही भूनें, बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं भूनना है। बस इसी तरह से स्पून से चलाते जाएंगे और इसे हम भूनते जाएंगे। तो ये देखिए, हमारी लौकी बिल्कुल भुन गई है। अब हम इसमें दूध डाल देंगे। तो ये एक लीटर मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। आप फुल क्रीम दूध में ही इसे बनाएं। आपके घर में जो भी दूध आता है, फुल क्रीम भैंस का या पैकेट का, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम पर करेंगे और इसे हम स्पून से चलाते जाएंगे। पाँच मिनट तक के लिए इसे पका लेंगे और फिर हम इसमें भीगे हुए साबूदाना डाल देंगे। साबूदाना को एक घंटे तक के लिए भिगो लें और फिर इसमें डाल दें। lauki ki kheer में इसे ज़रूर डालें। इसे डालने से आपको और किसी भी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। बस पाँच से छः मिनट इसे और पकने देंगे और इसमें हम चीनी डाल देंगे। दो कप इसमें चीनी डालेंगे और मिला लेंगे। इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, सिर्फ आपका पंद्रह मिनट ही लगेगा। स्पून से इसे चलाते जाएंगे और अब गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो कर देंगे, क्योंकि इसमें हमने साबूदाना डाला है तो साबूदाना जलने का डर रहता है, तो फ्लेम लो ही रखें। अब इसमें थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर डाल देंगे। आप अगर नहीं चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। मिला लेंगे इसे अच्छे से। इससे जो कलर होगा ना, इसका बहुत अच्छा आएगा। लगातार इसे स्पून से चलाते जाएंगे, नहीं तो ये नीचे लग सकता है। तो दस मिनट मुझे इसे चलाते हुए हो गए हैं और ये देखिए धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा। तब इसमें हम ना तो मिल्क पाउडर डाल रहे हैं और ना ही कंडेंस्ड मिल्क डाल रहे हैं। अब हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। दो चम्मच मैंने कोकोनट पाउडर डाला और थोड़ी सी मैंने डाली किशमिश और ये चिरौंजी। वैसे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स डालने की ज़रूरत ही नहीं है, ये इतना डिलीशियस लगता है कि आप इसे बिना ड्राई फ्रूट्स के भी खा सकते हैं। आपके पास घर में जो भी ड्राई फ्रूट्स है वो डाल सकते हैं इसमें।
ये देखिए हमारी खीर कितनी गाढ़ी हो गई है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच इलायची पाउडर। इसे डालने से इसमें अच्छी खुशबू भी आएगी और टेस्ट भी बढ़ेगा। तो अभी हमारी खीर बिल्कुल तैयार हो गई है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे गरम-गरम सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे ठंडा करके फ्रिज में रख दें, ये ठंडी ठंडी खीर भी बहुत अच्छी लगेगी। तो ये हमारी एनर्जी से भरपूर और बहुत ही हेल्दी खीर बिल्कुल तैयार हो गई। आप इसे व्रत में खाएं या कभी भी इसे बनाकर खाएं, बहुत ही डिलीशियस लगता है। बहुत ही सुपर टेस्टी और रबड़ीदार ये खीर आप ज़रूर ट्राई करें। और मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।